हेलो गाइस वालकम बेक तो माई यूटूब चैनल को मकडशनी एक विदानात और ब्लॉग आज इस ब्लॉग में आपके साथ डिसकस करने वाला हूँ या आपके साथ एक तरह से आपको एक्स्प्लेइन करने वाला हूँ कि वेतनाम का इवीजा कैसे अपलाई कर सकते हैं क्या प्रोसेस होता है उसका कैसा डॉकुमेंटेशन आपको चाहिए कितनी फीस है उसकी और आप कहा जाके उसको अपलाई कर सकते हैं उसकी वेबसाइट यह सारी चीज़ा इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाला हूँ अगर आप वेतनाम जाने का प्लान कर रहे तो सारी चाहिए वेबसाइट है गया क्योंकि इनकी और में जाने क्यक्किर्म टॉगल के आपसे में उसकी प्लाई कर सकते है तो आपको स तो वहां पर आपको प्रावलम होगी तो मैं अपने डिस्क्रिप्शन में अपनी डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा वहां पर क्लिक करके टारेट आप सीधा रफसाइट्स पर जा सकते हैं तो वहां पर आपको कैसे फॉर्म फिल करना है क्या डिटेल्स आपको चाहिए वह सारी में आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ और व्यतनाम का वीजा जो है वो 25 डॉलर का होता है उसको आप उनलाइन अप्लाई कर सकते हैं अप्लाई करोगे तो आपकी इमेल आड़ी यूज़ करोगे तो तो इस रेइस्टर इमेल आड़ी पर आपके पास उसका मेल आजाएगा तो उस मेल का जो मेल आएगा जिसमें आपका इवीजा होगा वो आपको प्रिंट निकालके ले जाना है जब आप व्यतनाम एयरपोर्ट पर पहुंचोगे जब वहाँ पर वीजा नरावल का काउंटर जो होगा वहाँ पर जाओगे तब आप उनको अपना कर देंगे जैसे आपने था ऐलेंट का स्टिकर वीजा अगर आपने देखा ओं तो ऐसा आपका स्टिकर वीजा लगा देंगे आपके पास्पोर्ट पर उसमें सारी चीज़े मेंशेंन होगा यपो चीज यहां पर वैतनाम में ट्रवम करके यह हो तो आप होटल बुकिंग जाल दे तो जो भी आप डमी यूज़ कर रहे हो वहां पर इन्वैलिड होगा आपके प्रॉपर नाम से होटल प्रिंटांग लेका आए वियतनम एयरपोर्ट पर आएं तो चलिए अब इस्ता नहीं चाहिए इस प्रच्छू पर्म कैसे छाहिए चलिए चलते हैं मैं आपको लेकर चलता हूं भी के स्क्रीन पर तो दोस्तों आप यह मेरी स्क्रीन पर देख रहे हैं यहां पर मैंने गूगल पर डा रहे हैं वेटनाम इवीजा तो आप जैसे वेटनाम इवीजा डालग हो तो यहां पर आपको बहुत सारी वेबसाइट मिल जहां पर आप क्लिक करके आप्लाई करोगे तो आपको वीजा भी मिल जाए बट वहां पर जाके वैलेड ना हो और प्रॉप को प्रॉब्लम क्रियेट हो तो उससे बचने के लिए मैं आपको यहां पर वेबसाइट का लिंक भी ढाल दूआ तो आप यह देख सकते हैं यह वाल कोई साइज ऐसा फिक्स नहीं है कि उसका सवाइज कोई मेजरमेंट हो कि आपको चाहिए जो भी है उसके अपर इसमें बस एक चीज़ है कि आपका बाइट बैक्राउंड और आपकी कोई टोपी यह कोई चस्मा बगरा ना लगा हो बस यह चीज मेंशन करना है अब इसमें अब यहां पर आप देख सकते हैं सिंगल एंट्री की फीज वह 25 डॉलार है और आपकी मल्टीपल एंट्री की 55 डॉलार है तो यहां पर चूस कर सकते हैं कि आपको किस टाइप का वीजा चाहिए सिंगल एंट्री की मल्टीपल एंट्री अब यहां पर आपको यह वाला फॉर्म यह पेज ओपन हो जाएगा जिसमें आपको अपकी पर्सनल इंफॉर्मिशन फिल करनी है आपका पासपोर आपका कैसा होना चाहिए यहां पर आपको पासपोर्ट सलेक्ट करना है आप पासपोर्ट को स्केन करके भी रख सकते हैं अपर आप उसकी फोटो खीचके प्रॉपर जिसमें आपका डिटेल जो क्लियर ली दिखें तो वह आप यहां पर आते पर्सनल इंफॉर्मेशन में जैसे आपका सरनेम गिवन नेम यहां पर लोग को कर्फ्यूस होता है कि मेरा जो है वह एक ही नेम है गिवन नेम है तो मैं यहां पर आपको सज्जेश्ट करूँ है कि आप कन्फ्यूस ना हो आप अपना पासपोर्ट ले उस पासपोर्ट के अंदर आपको सारी चीज़ें दे रखी होंगे आपका First Name Last Name Given name जो भी आपका होगा उसके अक्वार्टिंग आप फिल करें नेम अगर उसमें दे रखा तो सरनेम डालें गिवन नेम है तो गिवन येम है तो इरुसमें पूरा अपना नेम डालें पूरा जो भी है यहां पर नाले के बाद फिर आपका देख देख कर आप सारी information फिल करते हैं कि आपकी date of birth क्या है full date month ही आप यह और only एन ओन में passport के अंदर आपका place of birth दे रखा होगा आपका sex Indian nationality है कि कौन सी आपकी nationality है वो भी आप यहां डाल सकते हैं religion उसमें Hindu mail ID जो आपकी चाहिए होगी वो आपका passport number ID card जो नंबर होता है वो इन्होंने पर देखा रहा है have you ever used any other passport to enter अगर आप व्यतनाम में किसी दूसरे passport से गए यानि कि मेरा पास पहले passport तो मैं उससे गया हूं पर मेरा passport जो भर गया मैंने उसको रिन्यू करवाया है तो अगर आप येस करते हैं तो इस passport की यहां पर डेटेल डालनी है कि मेरा पराना पास्पूर्ट यह था उसका और data of place डेट अच्छ को और डालत जीं अगर नहीं तो आप नो कर सकते हैं आपके पास मल्टिप्ल नेशनलिटी या आप के पास्पूर्ट हैं आपके इंडियन पास्पूर्ट भी या आपका कनेडिन है जो भी आपका डबल नेशनलेटी से तो आप एस करोगे तो यहां पर वो आपसे डिटेल पूछेगा कि दूसरी डेशनलेटी आपकी कौन सी है को कोई आपका वेतनाम में कोई आपने कोई प्रॉब्लम हुई है तो यह आप अपको नो करना इसका कोई वह नहीं है अब यहां पर आता है आप आपको अपको चैक बॉक्स लिंग सिंगल एंट यहां पर कट लेकिश राइंडा करें तो यहां पर आप्ञाएवलड़ सकते हैं यह का आपका ॉटमैटिक है इस दिन आप अपको ठेंड़ कराओं गया जैसे मैं दिन पर नेंस से वह कें थैसे मैं अबहरो एक साथ n addressing रिखने totally मेंशिंग कर दिया अब यहां पर पासपॉड आपका की उडिल्येक्ट है तो है तो है यहां पर डाल सकते आपका पासपॉड नमबर कहा पासपॉड कहां से एश्युहाई यह सारी चीजंगे अब को कारे तो नहीं है तो !! व्रह सब्सक्राइब परमानेंट अट्राइड्रस में होनिया या पर पर परनेंट में आपका होम डाउं का एडर्स सकते हैं इमर्जेंशी कॉंटेक्स नंबर या आप कोई भी टाल सकते हैं अब आप यहाँ पर डाल सकते हुआ तो यहाँ पर लिख सकते हिए थीक matches के साथ ठीक है के अब और यहाँ पर occupation और किया और अब भुवे मार्ण के सकते हों या बीघ्जिस थी दिया कंपणी का नाम नाम और आपकी जो उस कंप्टी में डावलपर हो या फिर आप टैली कॉलर ओ या फिर आप कोई भी डिजाइनर हो तो यहां पर डाल सकते हैं यहां से फिर नेक्स्ट आपका जो है वह दे रहा है इन्होंने इन्फर्मिशन आप डालना है कि मेरा वैतनाम के अंदर क्या परपस है विजिट करने का तो आप यहां पर टूरिज़ डाल सकते हो आपका जो भी परपस हो यहां पर सब्सक्राइब कर सकते हो तो मैंने यहां पर टूरिस्ट कर दिया है अब नेम आफ वोस्टिंग वैतनाम के अंदर मालो होची मिन सीपिया हनोय कोक पर ही पिए आपने होल फॉतल बूक कर रहा हुए तो वहां पर गृइंस शु준ह कर भीक्त दो को यहां पर ऑप जो है उसका क्या बोलते फोनकर डालना है अब यहां पर आपका शहो ह sinners को सब्सक्राइब श्रीजर मनें आपको बता है कि अपना भीज़टा वो 30 डेस का होता है तो यहां पर आपकी डेटा आजा कि पाप मलेशिया या पर कही भी किसी दूसरी कंट्री से जा रहे हो लेंट तो यहां से लेख कर सकते हो अगर अगर आप एरपोर्ट यहां अगर अपर शारे दाल दिया लिए यह एरपोर्ट निंजेक अफिट यहाँ प्रपीजियाब है अब तो आप शांसे पूछेगा कि आपने कहां से कहांगा पर पर प्रपस ता यह सारी सीजिया आपको डान दी हैं अगर आपने विजिट किया है नहीं करनी तो simply आप नो कर सकते हैं अब यहां पर पुछ रहा है कि आप क्या कोई वेतनम के अंदर कोई रेलेटेब है या कोई फ्रेंड या कुछ भी अगर आपका कोई दोस्त या कुछ है तो आप यस करो और उसकी नेम एडरस ने सब्सक्राइब कर रहा है या फिर कोई जो भी 14 यह से बिलो है तो उसका आपको यहां डालनी सारी चीज़े पासपुट नंबर और उसका फोटो यह सारी चीज़ा कर नहीं है तो आप इसको स्किप कर दीजिए अब इसके बाद है ट्रिप एक्समें से इंसोरेंस की आप सब्सक्राइब कर सकते हैं यहां करने का फिर आपको यह पूछेगा कि आपके पास है की नहीं यहां पर दो चीज़ेंस करूँ है कि आप इंडिया से हजार वारे सो रुपए का हैल्थ इंसोरेंस आता है वह तीस दिन का होता है आप उसको ले सकते हैं को यह बड़ा ज्यादा कॉसली नहीं है वह ले सकते हैं अपकी ट्रिप सिक्यूर हो जाएगी वह भी एक बैनीपिट अगर आप नहीं लेना चाहते हैं आप सिंपली यहां को प match प्लिक्स टा करोगकि की आप मुझे फोटो सेमें करनी पड़ेगी फोटो सेवे करने के बाद यह आप नेक्स आप से पूछएगा कि मैं लिजै मैं फोटो डाल देता हूं और याओ जेपीजी ले रहा है कभी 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 क्या होता यह वितनाम की इवीजर जो वेबसाइट है बहुत स्लो चलती है तो उसका आप थोड़ा नैट का भी देखती है वैसे को इश्यू नहीं है अग्रीट हो जाएगी तो आपके पास फरी यह स्क्रीन आएगी यहां पर जो मेन है वह आपका ही पेमेंट करना है तो चलिए चलते हैं वहां पर आपका फिर होने के बाद यह आपको आपकी प्रोफाइल जो आपने कम्प्लीट करिए जिसमें आपकी डिटेल्स अगरा सब कुछ पूरी डाली हुई है यह सारा आपको यहां पर शो करके दिखा देगा एक तरह से आपका र 50 अमाउंट जो है वो 25 डॉलर का मुझसे चार्ज कर रहा है अगर व्यतनाम में आप देखोगे तो यह नहोंने व्यतनाम का भी दिखा रहा है एक्शेंट अगर यह सारी दिखा रही है अब मैं यहां पर आपके पास दो आप्शन है या तो आप इसको एट्यम कार्ट के मास्टा कार्ड कर सकते हैं आपको किसके थुरू करना है या फिर आपको वीजा या जो भी आपका काड है वह पूर करके आप जैसी आप्लिकेशन संब्समिट करोगे अपने वीज अनुकर तो यहां पर आपका कार्ड नंबर जब आप complete करोगे तो आज यह सब के पास mail आए गई यह आप जो देख रहा हूं यहां पर पूरी डिटेल यह एक sample है क्योंकि मैं apply नहीं करा हूं तो मैं सिर्फ आपके लिए वीडियो बना रहा हूं तो यह आपको एक तरह से आपको वीजा मिल जाएगा यह आपको इसका जो वीजा on arrival का जो sticker है वो आपके passport पर लग जाएगा यह आपको वेटनाम का वीजा जो है वो आपको मिल गया यह आपका complete process है वेटनाम यह वीजा की कि आपको कैसे apply करना है क्या क्या चीज़ें उसको चाहिए आपको यह सारी चीज़ें उसके लिए हैं ठीक है अब अगर फिर कि आने वाली वीडियो का आपका notification मिल जाए और चैनल